नमस्कार दोस्तों, आज ट्रेलर रिलीज हुआ है Guntur Kaaram का, जिसमें हमें लीड रोल में नजर आएंगे Mahesh Babu. Mahesh Babu काफ़ी लंबे समय से दूर हैं इंडस्ट्री से। उनकी लास्ट मूवी लास्ट ईयर को ही रिलीज़ हुई थी, जो कि ब्लॉकबस्टर रही थी। अब बारी है Mahesh Babu की नई मूवी की, जो कि 12 जनवरी को रिलीज़ होने जा रही है। इसमें बहुत बड़ा क्लैश देखने को मिलेगा, क्योंकि एक तरफ है Mahesh Babu की Guntur Kaaram, दूसरी तरफ है धनुष की कैप्टन मिलर, अरुण विजय की मिशन और शिव कार्तिकेयन की आलियान। और वैसे ही तेलुगु सिनेमा से भी एक मूवी और रिलीज़ हो रही है जिसका नाम है हनुमान। और 13 तारीख को ही रवि तेजा की मूवी रिलीज़ हो रही है जिसका नाम है ईगल। सो 12 जनवरी को बहुत बड़ा क्लैश देखने को मिलेगा हमें तमिल और तेलुगु दोनों स्टेट्स के अंदर, और दोनों ही बड़े-बड़े हीरोज़ की मूवीज़ रिलीज़ हो रही हैं। बात करें Mahesh Babu की मूवी की तो ट्रेलर बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से काटा गया है। ट्रेलर का बीजीएम भी एक नंबर बनाया गया है। इस मूवी को डायरेक्ट किया है त्रिविक्रम ने, जिसने लास्ट मूवी आला वेंकुटपुरम डायरेक्ट करी थी अल्लू अर्जुन के साथ, जो कि एक बहुत बड़ी ब्लॉकबस्टर थी। और इस मूवी के अंदर हमको लीड रोल में नजर आएगी श्रीलीला, जिसकी लास्ट मूवी भगवंत केसरी भी ब्लॉकबस्टर थी। सो कुल मिला के टीम बहुत अच्छी है, ट्रेलर भी बहुत अच्छा काटा गया है। इसके सभी जो सिंगल ट्रैक्स रिलीज़ हुए हैं वो भी हिट गए हैं। तो Mahesh Babu की एक बहुत ज़बरदस्त फ़ैन फॉलोइंग है तेलुगु स्टेट्स के अंदर, तो इस मूवी का ब्लॉकबस्टर होना भी तय है। फिलहाल अभी प्रभास की मूवी रिलीज़ हुई थी सलार, जो कि सिर्फ तेलुगु स्टेट्स के अंदर ही ज़्यादा कमाई कर सकी। लेकिन अगर Mahesh Babu की मूवी हिंदी में रिलीज़ होती है, पैन इंडिया रिलीज़ होती है, तो ये सलार से ज़्यादा बिजनेस कर सकती है, क्योंकि Mahesh Babu की फ़ैन फॉलोइंग प्रभास से भी ज़्यादा है नॉर्थ साइड में। Mahesh Babu की सभी फिल्में जो हिंदी में डब होकर रिलीज़ होती हैं, अ, टीवी पर रिलीज़ होती हैं या किसी ओटीटी पर रिलीज़ होती हैं, वो भी लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आती हैं, क्योंकि Mahesh Babu की मूवीज़ के कॉन्सेप्ट हमेशा ही अलग से रहते हैं, जो कि एक फ्रेश मूवी देखने वालों के लिए बहुत अच्छे होते हैं। सो कुल मिला के उम्मीद है कि ये मूवी हमें जल्द ही हिंदी में भी देखने को मिलेगी। धन्यवाद।